हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड। इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, इस बुक का चैप्टर नंबर 9 पढ़ रहे हैं, जो इस बुक का सबसे लास्ट चैप्टर है और चैप्टर का नाम है भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में चयनित कुछ मुद्दे एवं समस्याएं। इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने चैप्टर से संबंधित जो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस थे वो भी सॉल्व कर लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण multiple choice questions जो हैं वो देखने वाले हैं। इस वीडियो को लाने का मकसद हमेशा से यही रहा है, मतलब हर चैप्टर से संबंधित जो एमसीक्यूज के हम वीडियो लाते हैं हमेशा हम इसीलिए लाते हैं क्योंकि एनसीईआरटी की जो बुक होती है आप लोगों की, उसमें जो वैकल्पिक प्रश्न होते हैं उनकी संख्या बड़ी सीमित होती है, बहुत कम होती है। लेकिन इतनी कम संख्या में अगर आप वैकल्पिक प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो आप लोगों की प्रैक्टिस अच्छी नहीं होगी, और आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो ये सुनिश्चित करने का काम मैग्नेट ब्रेन्स का है। और हम लोग इस चैप्टर से संबंधित जो कुछ बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो देखेंगे जो आप लोगों को डायरेक्टली नहीं दिए गए हैं एनसीईआरटी की बुक में। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छे से क्लियर होगी, समझ में आएगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन एनसीईआरटी का ही मैंने लिया है। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित रोगों में से कौन सा जलजन्य रोग है। मतलब पूछा जा रहा है कि कौन सा रोग, कौन सा डिसीज जो है वो जल के कारण, पानी के कारण होती है। फर्स्ट है श्वसन संक्रमण, दूसरा है नेत्र श्लेष्मा शोथ, तीसरा है अतिसार और चौथा है श्वास नली शोथ। यही ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहां पर जितने भी ऑप्शंस दिए गए हैं, किसी में श्वास की समस्या बताई गई है, मतलब सांस लेने में समस्या, किसी में आंख की समस्या और किसी में श्वास नली में समस्या फिर से बताई गई है चौथे में। लेकिन तीसरा जो ऑप्शन है इसमें अतिसार, अतिसार रोग के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि जल के कारण कुछ रोग होते हैं, प्रदूषण, जल प्रदूषण के कारण डायरिया होता है, अतिसार होता है, हेपेटाइटिस होता है, और ये बीमारियां आप लोग को याद रखने की भी मैंने आपसे कहा था कि एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, अतिसार। ठीक है, चलिए दूसरे नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत कौन से हैं? उद्योग, मोटर वाहन, लाउड स्पीकर या उपरोक्त सभी। ध्वनि प्रदूषण किन की वजह से होता है? भाई उद्योगों की वजह से, उद्योगों में चूंकि मशीनें चलती हैं इसलिए ध्वनि प्रदूषण होता है या नहीं होता है? डेफिनेटली होता है। मोटर वाहन, गाड़ियां, गाड़ियों के जो हॉर्न होते हैं वो कितना इरिटेट करते हैं, इसकी वजह से भी ध्वनि प्रदूषण होता है। और लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर तो ध्वनि प्रदूषण का एक मुख्य कारण है, जो हमेशा जब बजते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैलाते हैं। तो सही आंसर इसका होगा उपरोक्त सभी, उद्योग, मोटर वाहन, लाउड स्पीकर सभी जो हैं ये ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं। ठीक है, चलिए सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तीसरे नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। औद्योगिकरण के, औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? भाई उद्योगों से कुल मिलाकर कौन सा प्रदूषण होता है? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण या इनमें से सभी। कोई उद्योग अगर इंडस्ट्रियल वेस्ट, उसका कचरा निकलता है, अगर वो सीधे नली में, नाली, नालों में या नाले जो है सीधे नदी में मिल जाते हैं तो इससे जल प्रदूषण तो होता ही है। अगर उद्योगों में जो चिमनियां लगी होती हैं उनसे जो विषाक्त गैसें निकलती हैं अगर वायुमंडल में छोड़ दी जाती हैं तो इससे वायु प्रदूषण होता है। और अगर मान लीजिए उद्योगों में मशीनें आवाज करती हैं तो उनसे ध्वनि प्रदूषण होता है। मतलब कुल मिलाकर औद्योगिकरण से जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और मृदा प्रदूषण जैसे सभी प्रदूषण जो हैं वो होते हैं। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, इनमें से सभी। ठीक है, चलिए चौथे नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। बहुत आसान प्रश्न, धारावी मलिन बस्ती किस नगर में अवस्थित है? हम लोगों ने गंदी बस्तियों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा है, स्लम्स के बारे में पढ़ा है और एक केस स्टडी हम लोगों ने पढ़ी थी धारावी बस्ती के बारे में, जो कहां पर स्थित है? केंद्रीय मुंबई में स्थित है। मतलब कोलकाता, दिल्ली और हैदराबाद सही आंसर नहीं है, मुंबई इसका सही आंसर है। धारावी बस्ती, जिसमें हम लोगों ने लगभग 99% समस्याएं धारावी के बारे में जिक्र की थी कि एकदम पास-पास घने मकान हैं, एक रोड है 90 फुट रोड, जो सरकास्टिक वे में हंसी मजाक के उद्देश्य से वो नाम रखा गया है, 90 फुट उसकी चौड़ाई अब नहीं रह गई है, लेकिन कई बार सड़कें कई जगह इतनी सक्रिय हैं कि वहां पर तिपहिया वाहन यानी कि ऑटो तक नहीं निकल सकता, इतनी सकरी सड़कें हैं, बहुत बेकार स्थिति में लोग रहते हैं। जो है वॉशरूम वगैरह की भी फैसिलिटी वहां पर नहीं है, लगभग एक, एक हज़ार से बारह सौ लोगों पर एक वॉशरूम वहां पर उपलब्ध है। तो बहुत बेकार स्थिति गंदी बस्तियों में अगर हम स्लम्स की देखें तो धारावी की हमें देखने को मिलती है। आप लोगों से सिर्फ एड्रेस पूछा था कि कहां पर है ये जगह, पूछी थी धारावी बस्ती, तो मुंबई शहर आप लोगों को याद रखना है, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए पांचवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। कितने पीएच मान का जल प्रदूषक माना जाता है? तो अगर हम पीएच वैल्यू की बात करें जो हमें बताती है कि भाई अम्ल और क्षार में डिफरेंस, कि अम्ल और क्षार बताने का काम power of hydrogen scale pH scale करता है, तो कितने पीएच मान का जल जो है वो प्रदूषक माना जाता है हमें बताना है। सही आंसर इसका होगा तीन। ठीक है, तीन अगर पीएच वैल्यू है किसी जल की तो हम बोलेंगे कि वो जल जो है वो प्रदूषित जल है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये पांच प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे और आप लोगों ने सही आंसर टिक किया होगा। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ठीक है, चलिए छठवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे प्रायः प्रदूषक नहीं माना जाता है? इनमें से कौन सा प्रदूषक नहीं है आप लोगों को बताना है। Carbon monoxide, nitric oxide, carbon dioxide या कार्बनिक रसायन। इन चारों विकल्प में से हमें बताना है कि इनमें से कौन प्रदूषण नहीं फैलाने वाला है या इसे प्रदूषक नहीं कंसीडर किया जाता है। ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि हमारे वायुमंडल में अगर हम गैसों का अनुपात जानते हैं तो हमें यह पता है कि हमारे वायुमंडल में 78 परसेंट 78% ऑलमोस्ट जो है वो नाइट्रोजन गैस जो है मिलती है, है ना। आप सभी को पता है, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा पिछली कक्षाओं में कि लगभग 78% नाइट्रोजन गैस मिलती है, लगभग 20% और कहीं पर 21 भी होता है क्योंकि 20 दशमलव कुछ प्रतिशत होता है, तो वो ऑक्सीजन गैस मिलती है। इसी तरीके से 0.03% जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है। इसका मतलब यह है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस हमारे देश के लिए, हमारे देश के लिए नहीं मतलब पूरी पृथ्वी के लिए अगर हम लोग कहें बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा हुआ है कि सूर्य से आने वाली जो लघु तरंग दैर्ध्य हैं, लघु तरंग दैर्ध्य हैं, जब वो पृथ्वी के धरातल से टकराती हैं और पार्थिव विकिरण के रूप में दीर्घ तरंग दैर्ध्य के रूप में बदलती हैं, तो उन दीर्घ तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करने का काम कार्बन डाइऑक्साइड गैस करती है, जो हमारी पृथ्वी को लगभग गर्म रखती है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड गैस हमारे पृथ्वी पर ना होना तो हमारी जो पृथ्वी है वो जो बर्फ, जो गोला है, बर्फ का गोला जो है हमारी पृथ्वी बन जाएगी। कहने का मतलब यह है कि पूरा जो आपतित प्रकाश है वो परावर्तित प्रकाश अगर पूरी तरीके से अगर अंतरिक्ष में वापस चला जाएगा तो हमारी पृथ्वी एक बर्फ का गोला बन जाएगी और वनस्पतियां और हमारे जीवन के लिए खतरा पैदा हो जाएगा। लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मौजूदगी जो है वो हमारी पृथ्वी को बहुत हद तक ठंडा होने से बचाती है। इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है इसे हम प्रदूषक नहीं मानते। लेकिन एक बात आप लोगों को याद रखनी है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जरूरी है, लेकिन एक निश्चित अनुपात में जरूरी है अगर इसका प्रतिशत बढ़ता है, ठीक है। जैसे कि हम बहुत ज्यादा जीवाश्म ईंधन अगर जलाते हैं, बहुत ज्यादा प्रदूषण अगर हम करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रतिशत अनुपात अगर हमारे वायुमंडल में बढ़ता है तो बहुत ज्यादा गर्मी होने लगेगी। मतलब एक निश्चित तापमान जो हमें जरूरी है रहने के लिए वो तापमान बढ़ जाएगा, वो भी हमारे लिए क्या है, हानिकारक है। तो निश्चित सीमा तक कार्बन डाइऑक्साइड को हम प्रदूषक जो है वो नहीं मानते, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 gas, ठीक है। चलिए सातवें नंबर का हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियां होती हैं। मैंने आप लोगों को चैप्टर से संबंधित एक डेटा भी बताया था कि जितनी कम्युनिकेबल डिसीज हैं, जितने भी संचारी रोग हैं, उनमें से अधिकतर जो संचारी रोग हैं वो ध्वनि, जल, मृदा और वायु में से किसके द्वारा होते हैं। बुक में सीधा सीधा क्वेश्चन दिया गया है कि अधिकतर संचारी रोग जो हैं वो जल के द्वारा होते हैं। हैजा, टाइफाइड, डायरिया, ये कुछ बीमारियां हैं जो जल प्रदूषण के कारण मुख्यतः होती हैं। तो ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और वायु प्रदूषण इसका सही आंसर नहीं है। सही आंसर है जल प्रदूषण, ठीक है, ऑप्शन बी। चलिए आठवें नंबर का हम लोग प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी अपशिष्ट प्रबंधन की सबसे प्रभावी पद्धति है। मतलब जो अपशिष्ट निकलता है, जो कचरा निकलता है, अगर हम उसका निपटान बहुत अच्छे से कर पाते हैं, ठीक है, उसको ट्रीट बहुत अच्छे से कर पाते हैं, तो वो कौन सी पद्धति है? लैंडफिल का उपयोग, अपशिष्ट का पुनः चक्रण, खुले में कूड़ा फेंकना या कचरे को जलाना, ठीक है। वैसे तो वैसे तो अपशिष्ट प्रबंधन के लिए बहुत सी यही टेक्निक्स जो है वो यूज होती हैं। जो लैंडफिल का उपयोग है, मतलब कहीं पर अगर खाली जगह पड़ी होती है, आप लोगों को पता है कि आपके घरों से कचरा इकट्ठा करके कई बार खुले में वो कचरा जो है फेंक दिया जाता है कोई एक निश्चित जगह में, या गड़ा दिया जाता है गड्ढे में, तो मतलब लैंडफिल का उपयोग हो रहा है। अपशिष्ट का पुनः चक्रण भी होता है। अपशिष्ट का पुनः चक्रण मतलब उसे खाद में रूपांतरित कर दिया जाता है, कुछ ऊर्जा स्रोतों में परिवर्तित कर दिया जाता है, उससे बिजली अगर बना ली जाती है, मतलब हम क्या कर रहे हैं, पुनः चक्रण कर रहे हैं। कई बार रिसाइकल कर दिया जाता है प्लास्टिक की चीजों को, ठीक है। खुले में कूड़ा फेंकना, कई बार क्या है कि घरों के सामने गाड़ियां नहीं आती तो लोग क्या करते हैं कि खुले में कूड़ा जो है वो फेंक देते हैं, मतलब अपने घर के सामने ना रहे, किसी दूसरे के घर के सामने कचरा हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और कचरे को जलाया भी जाता है, आप लोगों को पता है बहुत सी जगह कचरे को जलाते भी हैं। तो ये चारों पद्धति तो यूज होती है भाई अपशिष्ट के प्रबंधन के लिए, लेकिन इसमें लिखा गया है सबसे प्रभावी तकनीक कौन सी है जिससे नुकसान नहीं होता। तो सबसे प्रभावी तकनीक कौन सी है? अपशिष्ट का पुनः चक्रण। ठीक है, अगर हम उसे फिर से यूज कर लें, कुछ उसका उपयोगी उत्पाद बना लें, प्लास्टिक को रिसाइकल कर लें, बिजली बना लें, खाद बना लें, तो ये है अपशिष्ट का पुनः चक्रण। लेकिन अगर हम लैंडफिल का उपयोग करते हैं तो इससे भूमि जल प्रदूषित होने का खतरा होता है। अगर हम खुले में कूड़ा फेंकते हैं तो इससे बीमारियों का खतरा होता है। कचरे को जलाते हैं तो हमारे वायुमंडल में कुछ विषाक्त यानी जहरीली गैसें जो हैं वो छूटती हैं। लेकिन ऑप्शन बी जो है उसका बहुत ही कम नुकसान होता है या ना के बराबर नुकसान होता है, इसलिए सबसे प्रभावी तकनीक है अपशिष्ट का पुनः चक्रण। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ध्यान से जो है इस प्रश्न को देख लेना है, याद कर लेना है और आपके जो डिस्क्रिप्टिव प्रश्न है ना उसमें भी आप लोग जो है इनका उपयोग करेंगे। ठीक है, चलिए नवे नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भूमि अपरदन को रोकने का तरीका है? मतलब सॉइल इरोजन जो है उसको रोकने का तरीका कौन सा है? वृक्षों की कटाई। भाई वृक्षों की कटाई से सॉइल इरोजन रुकेगा क्या? नहीं, इससे तो सॉइल इरोजन क्या होगा, बढ़ेगा। मतलब ये तो सही आंसर नहीं है। वनों का संरक्षण, ये बहुत सही आंसर है, मतलब वनों का संरक्षण तो एक हद तक हमें लग रहा है कि हाँ इसका आंसर हो सकता है। अत्यधिक रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं, रासायनिक उर्वरकों का बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर अगर हम यूज करते हैं तो इससे भी मृदा अपरदन की समस्याएं देखने को मिलती हैं। और अत्यधिक चराई, अगर मान लीजिए जानवर अत्यधिक चराई करते हैं, किसी खुली जगह पर घास वगैरह पूरी खा लेते हैं, तो जो मिट्टी की पकड़ है वो क्या हो जाती है, ढीली हो जाती है और अंततः क्या होता है, सॉइल इरोजन यानी मृदा अपरदन होता है। मतलब ऑप्शन डी भी सही आंसर नहीं है, ऑप्शन सी भी सही आंसर नहीं है। सही आंसर क्या है, वृक्षों का संरक्षण। अगर हम वृक्षों को बचाते हैं तो वृक्षों की जड़ें मिट्टी को बांध कर रखती हैं और इससे सॉइल इरोजन नहीं होता। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। सही आंसर है ऑप्शन बी। दसवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। भारत में ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों की ओर प्रवास का मुख्य कारण क्या है? भाई गांव से शहरों की तरफ लोग जा रहे हैं, लेकिन मुख्य कारण क्या है लोगों के जाने का, प्रवास का? पहला ऑप्शन है ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा का अभाव, हाँ ये एक हद तक सही आंसर हो सकता है। शहरी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर, हाँ ये भी सही आंसर है। ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि भूमि की कमी, ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि भूमि की कमी नहीं होती, बल्कि कृषि भूमि तो ज्यादा होती है ग्रामीण क्षेत्रों में, मतलब ये वाला तो गलत है। शहरी जीवन शैली का आकर्षण, मतलब ये भी सही है, कई लोगों को शहरों की चकाचौंध जो है वो बहुत ज्यादा आकर्षित करती है कि मॉल है भाई, मॉल कल्चर है, चौड़ी सड़कें हैं, अच्छा रहन सहन है, इसलिए भी लोग कहाँ जाते हैं, गांव से शहरी क्षेत्रों की तरफ जाते हैं। मतलब ये तीन कारण तो सही लग रहे हैं, तीसरा तो चलिए गलत है, लेकिन सबसे उपयुक्त कारण कौन सा है? सबसे उपयुक्त है रोजगार के अवसर। अधिकतर लोग ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों में रोजगार की तलाश में जाते हैं। हम लोगों ने पढ़ा भी है, मजदूरी कुछ लोग करते हैं। शहरी क्षेत्रों में जो जितनी भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज होती हैं, भाई लेबर कहाँ से आते हैं? गांव से ही आते हैं। अतिरिक्त आय के स्रोत के लिए भी कुछ लोग अगर ज्यादा पढ़ते हैं तो वो क्या कर लेते हैं, उनकी अच्छी नौकरी लग जाती है, शहरों में चले जाते हैं। तो इस प्रकार रोजगार के जो अवसर हैं शहरी क्षेत्रों में, वो ग्रामीण लोगों को बहुत ज्यादा आकर्षित करते हैं। हम लोगों ने रमेश की कहानी भी पढ़ी थी, याद आ रहा है ना? ठीक है, सही आंसर है ऑप्शन बी, शहरी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये 10 प्रश्न जो मैंने अभी बताए हैं बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आ रहा है ना वीडियो में? अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ठीक है, चलिए 11वें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। वायु प्रदूषण का मुख्य स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? वायु प्रदूषण यानी एयर पोल्यूशन का मुख्य स्रोत पूछा जा रहा है। जल निकासी का दूषित पानी, भाई जल निकासी से वायु प्रदूषण का क्या संबंध? इसी तरीके से वाहनों से निकलने वाला धुआं, हाँ ये सही आंसर हो सकता है। औद्योगिक ठोस अपशिष्ट, तो औद्योगिक ठोस अपशिष्ट से वायु प्रदूषण भी हो सकता है, जल प्रदूषण भी हो सकता है, है ना, मृदा प्रदूषण भी हो सकता है। कृषि अपशिष्ट, इससे भी प्रदूषण हो सकता है, लेकिन वाहनों से निकलने वाला धुआं है जो शुद्ध रूप से वायु को प्रदूषित करता है। मतलब दूसरा आंसर जो है वो सही एक्यूरेट आंसर हमें समझ आ रहा है। सही आंसर है ऑप्शन बी। बारहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, मृदा अपरदन का क्या कारण है? मृदा अपरदन का कारण क्या है? वन विनाश, पशुचारण, खनन या उपरोक्त सभी। वनों का विनाश मृदा अपरदन का एक मुख्य कारण है। पशुचारण अभी हम लोगों ने देखा था, पशुओं द्वारा अगर ओवर ग्रेजिंग होती है, बहुत अधिक चराई होती है, वो भी मृदा अपरदन का कारण होता है। खनन, माइनिंग, माइनिंग तो मृदा अपरदन का एक बहुत बड़ा कारण है। खदानें खोदने के क्रम में मिट्टियों की परतों को हटाया जाता है, मतलब क्या हो रहा है? मृदा अपरदन हो रहा है। तो ये तीनों ही आंसर जो है वो सही है। ऑप्शन डी बारहवें नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा। चलिए तेरहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि मृदा की गुणवत्ता किस प्रदूषण से नष्ट होती है। क्वालिटी बोली जा रही है कि भाई मृदा की जो गुणवत्ता है, क्वालिटी है, वो किस प्रदूषण से नष्ट होती है? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण या भूमि प्रदूषण। अब मृदा की जो गुणवत्ता है सीधे तौर पर भूमि प्रदूषण से ही तो कम होगी, क्योंकि भूमि मतलब क्या? मृदा। ध्वनि प्रदूषण से मृदा प्रदूषण का तो संबंध नहीं है। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण कुछ हद तक, कुछ हद तक जो है वो मृदा को प्रदूषित करते हैं। वायु प्रदूषण तो बहुत कम, लेकिन जल प्रदूषण कुछ हद तक करता है। लेकिन एक्यूरेट जो सही आंसर है वो है भूमि प्रदूषण। अगर हम अपशिष्टों को खुले में भूमि पर डाल, डाल देते हैं तो मिट्टी जो है उसमें जो उपयोगी बैक्टीरिया जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो इस तरीके से भूमि डिग्रेड हो जाती है, निम्नीकृत हम लोगों ने टॉपिक पढ़ा हुआ है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए चौदहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, नमामि गंगे योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? पढ़ी है हम लोगों ने ये योजना, है ना? चलिए, नमामि गंगे योजना का मुख्य उद्देश्य बताना है, गंगा नदी के जलमार्गों का विस्तार करना, गंगा नदी की स्वच्छता और पुनर्जीवन, गंगा के किनारे औद्योगिक विकास को बढ़ावा देना और गंगा नदी के जल का कृषि में उपयोग बढ़ाना। अगर आप लोगों ने ये योजना नहीं पढ़ी है ना तो चारों ऑप्शंस में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप जो है कॉमन सेंस यूज करेंगे, थोड़ा सी थोड़ी सी भी आप, आप लोगों ने इस चैप्टर में जो है अपनी अकल लगाई होगी थोड़ी सी भी, तो आप लोगों को सही आंसर जो है पता चल जाएगा। क्यों मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हम लोगों ने मुख्य रूप से इस चैप्टर में प्रदूषण के बारे में ही जाना है। जल प्रदूषण जब हम लोग जिक्र कर रहे थे कि भारत में सबसे ज्यादा प्रदूषित नदियां कौन सी हैं, तो गंगा यमुना का जिक्र हम लोगों ने किया था, और यमुना और गंगा के लिए कौन सी सुधार योजना है ये भी हम लोगों ने पढ़ी थी। मुख्य रूप से गंगा के बारे में इसलिए पढ़ा था क्योंकि गंगा उत्तर भारत की सबसे बड़ी नदी और साथ ही साथ पवित्रतम नदी जो है वो कंसीडर की जाती है। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, गंगा नदी की स्वच्छता और पुनर्जीवन। मतलब गंगा नदी की सफाई करना और उसे पुनर्जीवन प्रदान करना, ये नमामि गंगे योजना का मुख्य उद्देश्य है। आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, आप लोगों को ईयर बताना है नमामि गंगे योजना का ईयर, कि किस ईयर में ये योजना जो थी वो शुरू हुई थी, लॉन्च हुई थी। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board जो है, इसकी स्थापना जो है वो कब हुई थी? 1965, 1974, 1986 या 1990। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो निगरानी करता है कि प्रदूषण हो रहा है, कहां हो रहा है, कितना हो रहा है, और इन सब बातों की निगरानी के लिए जो जिम्मेदार अथॉरिटी है, जो बॉडी बनाई गई है, वो कौन सी है? सीपीसीबी। इसकी स्थापना हम लोगों को बतानी है कब हुई थी। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, बेहद जरूरी प्रश्न है। ठीक है, 1974 में सीपीसीबी की यानी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना हुई थी। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये 15 प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आया ना वीडियो में? अगर वीडियो क्लियर है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी।
डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ भी जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.